दोस्तों UP special GK series के तहत आगे बढ़ते हुए आज हम Trick से याद करेंगे उत्तर प्रदेश के प्रमुख शोध अनुसंधान संस्थान। Most इंपोर्टेंट टॉपिक है भाई, परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं और इन सबको हम Trick से याद करेंगे। बिल्कुल इजी Trick होगी और ये आपको चुटकियों में याद हो जाएंगे। तो भाई स्वागत है आप सभी का gk mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। सबसे पहले बात करते हैं लखनऊ की। भाई देखिए, लखनऊ उत्तर प्रदेश की राजधानी है। अब राजधानी है तो यहां पर बहुत से शोध अनुसंधान संस्थान है। कौन कौन से एक बार देख लीजिए, फिर Trick से याद करेंगे। भारतीय विष विज्ञान अनुसंधान संस्थान लखनऊ में, केंद्रीय उपोषण बागवानी संस्थान लखनऊ में, राष्ट्रीय मत्स्य अनुवांशिक संस्थान लखनऊ में, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में, केंद्रीय औषधि एवं सुगंधित पौधा संस्थान लखनऊ में, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान लखनऊ में। और भी है आगे वीडियो में कवर करेंगे, पहले इनको Trick से देख लीजिए। अब लखनऊ का हो गया लाख, लखनऊ लाख, अगर ये आपने रिलेट कर लिया ना लखनऊ लाख, तो ये सारे संस्थान आपको याद हो जाएंगे। सबसे पहले भारतीय विष विज्ञान, विष यानी कि जहर। अब लखनऊ को हम रिलेट कर रहे हैं लाखों से। जिस बंदे पर लाखों का कर्ज चढ़ जाता है, लाखों रुपए कर्ज में डूब जाता है, तो वो फिर विष लेने की सोचता है, जहर लेने की, अपने आप को खत्म करने की सोचता है। लेकिन ये गलत है। लाखों कर्ज चढ़ गया, क्या दिक्कत है, आप विष क्यों ले रहे हो, जहर क्यों ले रहे हो, आपका लाखों का कर्ज भी उतरेगा। कैसे उतरेगा बताएंगे वीडियो में। उसके बाद है केंद्रीय उपोषण बागवानी संस्थान। भाई आप पर लाखों का कर्ज चढ़ गया, लाखों रुपए चढ़ गए, यानी कि लखनऊ, नो प्रॉब्लम, आप बागवानी शुरू कीजिए, आपका लाखों की कमाई होगी, आपका कर्ज उतरेगा। आप विष क्यों ले रहे हैं, जहर क्यों ले रहे हैं, आप मेहनत कीजिए, आप शुरुआत कीजिए बागवानी से, आप बागवानी लगाइए, लाखों रुपए कमाइए। नेक्स्ट, राष्ट्रीय मत्स्य अनुवांशिक संस्थान। अब बागवानी आपने लगा ली, उसके अंदर आप मत्स्य पालन कर लीजिए, मछली पालन कर लीजिए, आप लाखों में कमाएंगे, लखनऊ में कमाएंगे। उसके बाद है केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान। आपने बागवानी कर ली है भाई, मत्स्य पालन कर लिया, अब मेरे कहने से उसके अंदर औषधि उगा लीजिए, औषधि उगाइए, देखिए लाखों में कमाएंगे आप, लखनऊ में कमाएंगे। भाई आपने बागवानी लगाई है, उसके अंदर मत्स्य पालन किया है, तो मेरे कहने से औषधि और लगा लो, औषधीय पौधे लगा लो। उसके बाद है केंद्रीय औषधि एवं सुगंधित पौधा संस्थान। अब आपने औषधि लगा ली ना, तो कुछ सुगंधित पौधे भी लगा लो भाई, औषधि, सुगंधित पौधे, मत्स्य, सब कुछ करो, आप लाखों में खेलोगे, लखनऊ में खेलोगे। नेक्स्ट, राष्ट्रीय वनस्पति अनुसंधान संस्थान। आपका जो बाग है, आपकी जो बगिया है, उसके अंदर सारी वन संपत्ति होनी चाहिए, सारी वनस्पति होनी चाहिए, कोई भी ऐसा वन ना हो जो आपके बाग में ना हो। आप लाखों में खेलोगे भाई, लखनऊ में खेलोगे। एक बार फिर से देख लीजिए। अब बंदे को ना लाखों का कर्ज चढ़ गया, वो विष ले रहा है, जहर ले रहा है, अपने आप को खत्म करना चाहता है। किसी ने समझाया भाई ऐसे काम नहीं चलेगा, लाखों का कर्ज उतरेगा, क्या करना है, बागवानी शुरू कर, उसके अंदर मत्स्य पालन कर, उसके अंदर तू औषधि लगा, सुगंधित पौधे लगा, सारी वनस्पति लगा और लाखों में कमा, लखनऊ में कमा।
उसके बाद है बीरबल साहनी पुरा वनस्पति विज्ञान संस्थान लखनऊ में है। राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। न्यायिक प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। राष्ट्रीय सांस्कृतिक संपदा संरक्षण संस्थान लखनऊ में है। Indian technologics research centre Lucknow में है। अनुसंधान अभिकल्प एवं मानक संगठन लखनऊ में है। अब बीरबल साहनी, अकबर बीरबल के किस्से आपने सुने होंगे। तो बीरबल तो भाई जो बात बोलता था ना वो लाख टके की बात बोलता था। बीरबल के किस्से सुने होंगे आपने। बीरबल की बात लाख टके की होती थी, लाख टके की लखनऊ की होती थी, लाख टके की होती थी। क्या बीरबल की बातें? तो बीरबल साहनी लखनऊ में हो गया। नेक्स्ट, राष्ट्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान। अब भाई गन्ने का सरकार पे लाखों बकाया है, लखनऊ लाखों से रिलेट कर रहे हैं। गन्ने का सरकार पे लाखों बकाया है, सरकार ने किसानों का गन्ने का लाखों रुपए देना है, लाखों बकाया है, तो राष्ट्रीय गन्ना लाखों देना है लखनऊ। नेक्स्ट, न्यायिक प्रशिक्षण एवं अनुसंधान संस्थान। अब आपको न्याय कहाँ मिलेगा? सरकार ने आपको गन्ने का लाखों रुपए बकाया देना है, यानी कि लखनऊ। और न्याय कहाँ मिलेगा? राजधानी में मिलेगा। राजधानी जाइए, उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, तो न्याय प्रशिक्षण आपको कहाँ मिलेगा? लखनऊ में मिलेगा, और न्याय भी आपको लखनऊ में ही मिलेगा। नेक्स्ट, राष्ट्रीय सांस्कृतिक संपदा संरक्षण संस्थान। अब बात हो रही है सांस्कृतिक की, कि भाई सांस्कृतिक प्रोग्राम कहाँ पर होंगे? भाई जो अपना राज्य है उत्तर प्रदेश है, उसकी जो राजधानी है लखनऊ, वहीं पर होंगे सांस्कृतिक प्रोग्राम, और लाखों रुपए लगाकर होंगे भाई, लाखों रुपए का खर्चा करके राजधानी में यानी कि लखनऊ में राष्ट्रीय सांस्कृतिक प्रोग्राम का आयोजन किया गया। और भाई किया भी जाना चाहिए, सांस्कृतिक प्रोग्राम तो राजधानी में ही किए जाने चाहिए। Next, Indian technologics research centre कहां पर है? लखनऊ में। इंडियन टेक्नोलॉजिक्स, इंडियन यानी कि भारतीय टेक्नोलॉजी के माध्यम से लाखों कमा रहे हो भाई। आप तीन पत्ती खेल रहे हो, पबजी खेल रहे हो, ये कर रहे हो, वो कर रहे हो, लेकिन इंडियंस टेक्नोलॉजी के माध्यम से लाखों कमा रहे हैं, लखनऊ कमा रहे हैं, लखनऊ लाखों कमा रहे हैं इंडियन टेक्नोलॉजी के माध्यम से। आप भी कमाइए भाई, किसने रोका है? नेक्स्ट, अनुसंधान अभिकल्प एवं मानक संगठन यानी कि research design and standard organisation. अब बहुत से बंदे ना डिजाइन से, स्टैंडर्ड से डिजाइन कर रहे हैं मकानों को, डिजाइन कर रहे हैं कारों को, तो डिजाइनिंग में भी लाखों रुपए है और लाखों कमा रहे हैं, लखनऊ में कमा रहे हैं लाखों। किस बेस पे? डिजाइनिंग से डिजाइन कर रहे हैं मकानों को, कार्स को, नई नई बिल्डिंग्स को, और स्टैंडर्ड के साथ डिजाइन कर रहे हैं। तो design and standards organisation Lucknow, आप भी लाखों कमा सकते हैं। अब बात करते हैं नोएडा की। देखिए नोएडा में राष्ट्रीय उद्यमिता एवं लघु व्यवसाय विकास संस्थान है, राष्ट्रीय जैविक संस्थान है, कोशिकीय एवं निवारण अर्बुद शास्त्र संस्थान है, वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान है। कहां पर? नोएडा में। अब नोएडा में वॉइस आ रही है नो नो नहीं नहीं एड़ा, यानी कि मैं एड़ा हूं। बंदा है हर बात के लिए, हर काम के लिए बोल देता है नो नो नोएडा नोएडा। क्यों? क्योंकि मैं हूं एड़ा, नोएडा। अब पापा कह रहे बेटा तू लघु व्यवसाय कर ले, हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि तेरे को बहुत बड़ा बिजनेस करके दे, बेटा तू लघु व्यवसाय कर ले, शुरुआत तो कर कम से कम। बच्चे ने बोल दिया नोएडा, नो नो नो, क्यों? मैं हूं एडा, यानी कि नोएडा। उसने लघु व्यवसाय करने से नो कर दिया। फिर पापा कह रहे हैं राष्ट्रीय जैविक संस्थान, नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ बायोलॉजिकल के बेटा तू बायो ले ले, बायोलॉजी ले ले, ताकि कुछ कर पाए लाइफ में। उसने बोल दिया Noida no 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 no, क्यों? क्योंकि मैं हूं एडा, नोएडा नो पापा, मुझे कोई बायो नहीं लेनी, कोई बायोलॉजी नहीं लेनी। उसके बाद है कोशिकीय एवं निवारण अर्धबुर्द शास्त्र संस्थान। पापा फिर कोशिश करते हैं, बच्चा है भटक गया होगा, समझाता हूं, बेटा तू बायोलॉजी ले ले, बायो ले ले, अगर तू बायोलॉजी ले लेगा, बायो ले लेगा तो कोशिकाओं का निवारण कर पाएगा, कोशिकीय एवं निवारण, कोशिकाओं का निवारण कर पाएगा। कब? जब तू बायो लेगा, बायोलॉजी लेगा। बच्चे ने बोल दिया नो नो नोएडा, ना बायोलॉजी लेनी, ना मुझे कोशिकाओं का निवारण करना, और ना ही मुझे लघु व्यवसाय करना, मुझे तो पबजी खेलना है। उसके बाद है वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान। अब बापू कह रहे हैं, पापा कह रहे हैं बेटे को, अरे बेटा तू इतना गिर गया, इतना गिर जाएगा, मुझे नहीं पता था, ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता तो कम से कम राष्ट्र के प्रति थोड़ा श्रमदान तो करो, राष्ट्र के लिए श्रमदान करो, इतना भी ना गिरो। वीवी गिरी राष्ट्रीय श्रम संस्थान नोएडा में है। बच्चे ने तो जो बोलना था वो बोलना था, नो नो नो, क्यों? क्योंकि मैं हूं एडा, नोएडा। नेक्स्ट कानपुर, और कानपुर में है राष्ट्रीय चीनी अनुसंधान संस्थान और भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान। अब जो चीनी लोग होते हैं ना भाई, वो आपस में एक दूसरे के कान भरते रहते हैं, चिंग चांग चिंग चांग चिंग चिंग चांग, हमारी समझ में ही नहीं आता क्या बोल रहे क्या नहीं। चीनी लोग सबसे ज़्यादा एक दूसरे के कान भरते रहते हैं। कानपुर राष्ट्रीय चीनी अनुसंधान संस्थान ही भूल मत जियो भाई। और भारतीय बेचारे दलहन दाल रोटी के चक्कर में लगे रहते हैं, उनको सिर्फ मतलब है कि सुबह शाम दाल रोटी मिल जाए, वो कभी भी कानाफूसी नहीं करते, कभी भी कान नहीं भरते, कभी भी कानपुर नहीं भरते। क्यों? क्योंकि उनसे दाल रोटी का ही जुगाड़ मुश्किल से हो पा रहा है, फुर्सत ही नहीं है, तो वो कानाफूसी कैसे करेंगे, कानपुर कैसे करेंगे भाई। याद रखना, चीनी अनुसंधान संस्थान और भारतीय दलहन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? कानपुर में। उसके बाद है doctor Ambedkar institute of technology for handicapped. अब जो हैंडीकैप्ड के साथ बदतमीजी करेगा, बुरा व्यवहार करेगा, डॉक्टर अंबेडकर साहब ने बोला है उसको कान पकड़कर माफी मांगनी पड़ेगी। कानपुर कान भाई, हैंडीकैप्ड के साथ आप बुरा व्यवहार करोगे, उनके साथ गलत व्यवहार करोगे तो आपको कान पकड़कर माफी मांगनी पड़ेगी, ऐसा प्रावधान डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने कर दिया है। तो भाई दिव्यांगजनों की इज्जत कीजिए, उनको रिस्पेक्ट दीजिए, उनके साथ बदतमीजी मत कीजिए, ना तो कान पकड़कर माफी मांगनी पड़ेगी पूरे कानपुर के सामने।
नेक्स्ट वाराणसी। वाराणसी में भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान और Indian Institute of Handloom Technology, ये दोनों वाराणसी में है। अब वाराणसी का हो गया वानी, वाराणसी वानी, और भाई यहाँ बात हो रही है भारतीय सब्जी। जो भारतीय सब्जी बेचते हैं ना वो मधुर वाणी में बेचते हैं भाई, उनकी वाणी अच्छी होती है, मधुर होती है, तभी उनकी सब्जियां बिकती है। आपने देखा होगा मोहल्ले में आते हैं, प्यार से बोलते हैं सब्जी ले लो, आलू गोभी बैंगन मटर टमाटर ले लो, वो मधुर वाणी में बेचते हैं भाई सब्जी। तो वाराणसी भारतीय सब्जी अनुसंधान संस्थान है। सब्जी बेचनी है तो मधुर वाणी में बेचो। Indian Institute of Handloom Technology, अगर आपकी वाणी अच्छी, आपकी वाणी स्ट्रोंग है ना, तो आप हर किसी को हैंडलूम हैंडल कर सकते हो, चाहे कोई भी हो। आपकी वाणी में दम होना चाहिए, आपकी वाराणसी में दम होना चाहिए, आप किसी को भी हैंडलूम हैंडल कर सकते हो। उसके बाद है झांसी। झांसी में है राष्ट्रीय कृषि वानिकी अनुसंधान केंद्र, भारतीय चरागाह एवं चारा अनुसंधान संस्थान। अब झांसी का हो गया फांसी, झांसी फांसी, और बात हो रही है कृषि की, कृषक की, किसानों की। अकाल पड़ जाता है, बहुत ज़्यादा कर्ज चढ़ जाता है, तो वो चले जाते हैं झांसी की तरफ, फांसी की तरफ। लेकिन ये तरीका सही नहीं है भाई, गलत है। कृषक को अकाल पड़ गया, कोई बात नहीं, एक साल दो साल बाद बारिश होगी, अच्छी फसल होगी, कर्ज चढ़ गया, नो प्रॉब्लम, आपका कर्ज उतर जाएगा। लेकिन आप झांसी की तरफ मत जाइए, फांसी की तरफ मत जाइए। उसके बाद है भारतीय चरागाह एवं चारा। कुछ कृषक, कुछ किसान चरागाह में चारा खत्म होने पर भी झांसी की तरफ चले जाते हैं, फांसी की तरफ चले जाते हैं। भाई बारिश होगी फिर से चरागाह में चारा आएगा, लेकिन आप झांसी की तरफ मत जाइए, फांसी की तरफ मत जाइए। मेरी कृषक से, किसानों से हाथ जोड़ के विनती है। नेक्स्ट प्रयागराज, और प्रयागराज में है हरिश्चंद्र अनुसंधान संस्थान और गोविंद वल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्थान। अब प्रयागराज का होगा प्रयोग राज, राज करने के लिए राजा प्रयोग करते रहते थे, प्रयागराज करते रहते थे। और हरिश्चंद्र, राजा हरिश्चंद्र का नाम आपने सुना होगा, बहुत अच्छे राजा थे, सच्चे राजा थे, और वो अपनी प्रजा को खुश रखने के लिए हमेशा प्रयागराज करते रहते थे, प्रयोग करते रहते थे। उसके बाद है गोविंद वल्लभ पंत। गोविंद यानी कि गोविंद अपने टाइम में सुपरस्टार थे, सुपर डुपर स्टार थे, लेकिन आज की डेट में उन्हें कोई नहीं पूछता, लेकिन फिर भी वो फिल्मों में आने के लिए नए नए प्रयोग करते रहते हैं, प्रयोग कर रहे हैं, प्रयागराज कर रहे हैं। कौन? गोविंदा साहब, गोविंद वल्लभ पंत सामाजिक विज्ञान संस्थान प्रयाग। नेक्स्ट बरेली, और बरेली के इज्जत नगर में है केंद्रीय पक्षी अनुसंधान संस्थान और भारतीय पशु चिकित्सा अनुसंधान संस्थान, ये दोनों बरेली के इज्जत नगर में है। भाई पक्षियों की और पशु की हमें इज्जत करनी चाहिए, ऐसे याद रख सकते हैं। या फिर बरेली का हो गया बेर, पक्षियों को बेर बहुत पसंद है और हम पक्षियों को बेर खिलाते हैं, लेकिन पशु चिकित्सा, पशुओं को बरेली बेल से बांधते हैं, पक्षियों को बेर खिलाते हैं, पशुओं को बेल से बांधते हैं, बरेली से बांधते हैं, ये गलत है भाई। दोनों के साथ हमें न्याय करना चाहिए, पशु पक्षियों की इज्जत करनी चाहिए। बरेली के इज्जत नगर में है ये दोनों।
नेक्स्ट भदोही, यहाँ पर है भारतीय कालीन प्रौद्योगिकी संस्थान। अब बंदा आ गया घर पे, कालीन मांग ले, अब कालीन दे दो उनको, गंदी करके दे देते, तो हमने बहाना लगा दिया भाई धोही, भाई धो दी, क्या कालीन धो दी। भदोही भाई धो दी कालीन नहीं है, गिल्ली है, उसको मुश्किल से रफा दफा किया। क्या बोल के, भाई कालीन धो दी, भदोही धो दी, क्या कालीन। नेक्स्ट है मथुरा, और मथुरा में केंद्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान। वो बकरी की तरह बक बक कर रहा है, बकरी की तरह चरता जा रहा है, बकरी की तरह मुंह चला रहा है, मथुरा चला रहा है, मुंह चला रहा है, मथुरा चला रहा है, मुंह चला रहा है, कैसे, बकरी की तरह बक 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 बक। नेक्स्ट हापुड़, और हापुड़ में है भारतीय अनाज संचय प्रबंधन एवं अनुसंधान संस्थान। उसके बाद है सहारनपुर, सहारनपुर में है केंद्रीय लुगदी एवं कागज अनुसंधान संस्थान। अब सहारनपुर का हो गया सहारा, भाई कागज के सहारे, पेपर के सहारे आप अपने मन की बात लिख सकते हो, समाज को बता सकते हो, जग जाहिर कर सकते हो। किसके सहारे? कागज के सहारे, कलम के सहारे, पेपर के सहारे, सहारनपुर। और भाई यूपी स्पेशल जीके पर हम बहुत सी Trick वीडियो बना चुके हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।